Hello everyone, आज हम बनाएंगे चने दाल और मूंगफली की नमकीन। यहाँ पे मैं एक कप चने दाल ली है। बस इसको मैं क्या करूँगी कि सबसे पहले इसको वॉश करने वाली हूँ। दो तीन बार इसको पानी से हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। इस तरह से हम इसको वॉश करेंगे ताकि जितनी भी इसमें डस्ट है वो सारी साफ़ हो जाए। तीन बार मैं इसको वॉश किया था। अब इसके बाद मैं इसमें पानी ऐड करने वाली हूँ। थोड़ा ज़्यादा ही पानी डालूँगी क्योंकि मुझे इसको ओवरनाइट सोक करने के लिए छोड़ देना है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ बेकिंग सोडा। ये मैं एक स्पून बेकिंग सोडा लिया है। इससे क्या होता है कि हमारा नमकीन एकदम से क्रंची बनता है। बस इस तरह से इसको मिक्स कर दीजिए। अब मैं इसको ओवरनाइट भिगोने के लिए छोड़ दूँगी। अगर आपको ओवरनाइट नहीं सोक करना है तो आप क्या कर सकते हो कि दिन में भी चार पाँच घंटे के लिए इसको भिगोने के लिए छोड़ सकते हो। अब मैं यहाँ पे इसको नेक्स्ट मॉर्निंग चेक कर रही हूँ। आप देख सकते हो कि हमारी चने की दाल काफ़ी फूल चुकी है। ये देखिए, अगर आपको भी बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आप भी ओवरनाइट इसको सोक करने के लिए छोड़ दीजिए। अब मैं यहाँ पे दो तीन बार और इसको अच्छे से पानी से वॉश करने वाली हूँ। मैंने इसको तीन बार पानी से वॉश कर लिया और स्ट्रेनर से सारा पानी स्ट्रेन करके अब मैं इसको एक कपड़े पे डालने वाली हूँ। यहाँ पे हम एक कपड़ा ले लेंगे और ये जितने भी चने हैं हम सारे इसके ऊपर फैला देंगे। मैं इसको दस पंद्रह मिनट के लिए पक्खे के नीचे छोड़ दूँगी ताकि इसका बेसिकली क्या है कि हमें बाहर वाला जो मॉइस्चर है चने की दाल के ऊपर वो ख़त्म करना है। इसको मैं दस पंद्रह मिनट तक पक्खे के नीचे छोड़ दिया था। इसको आप पाँच सात मिनट धूप में भी सुखा सकते हो, नहीं तो आप कपड़े से इस तरह से इसका मॉइस्चर सुखा लीजिए। बेसिकली क्या है कि बाहर वाला जो पानी है वो हमने इसका सुखाना है। बस यहाँ पे मैं कढ़ाई ले ली और ऑयल पहले से ही डाल दिया था। चेक करते हैं कि हमारा ऑयल गर्म हुआ कि नहीं। ये मैं यहाँ पे टूथपिक यूज़ कर रही हूँ। इस तरह से ये देखिए बबल से आने स्टार्ट हो गए। नहीं तो आप चने दाल थोड़ी सी डाल दीजिए, उसे भी पता लग जाएगा कि हमारा तेल एकदम से गर्म है। अब सारे चने हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि हमारा जो ऑयल है वो मीडियम हॉट होना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म होगा तो उससे क्या होगा, हमारे चने बाहर बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। इस तरह से बार बार इसको हिलाते रहिए। अगर तेल कम गर्म है तो हमारे चने फिर सॉफ्ट से बन जाएंगे। बस इसलिए तेल का ध्यान ज़रूर रखना है। ये हमारे फ्राई होने शुरू हो रहे हैं। इसकी पहचान क्या है कि जब ये हमारे फ्राई होना स्टार्ट हो जाएंगे तो ये ऊपर तेल के ऊपर फ्लोट करने लगेंगे। अभी थोड़ी देर में आपको मैं दिखाती हूँ जब ये फ्राई होना स्टार्ट हो जाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हो ये तेल के ऊपर पूरी तरह से फ्लोट करने स्टार्ट कर जाते हैं। ज़्यादा इनमें टाइम नहीं लगता है फ्राई होने में। बस अब मैं थोड़ी देर में इसको निकाल दूँगी। बस अब हमारे चने फ्राई हो चुके हैं। अब इसको मैं टिश्यू पेपर पर निकाल दूँगी। इससे क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर सारा एब्जॉर्ब कर लेगा। बस सारे चने इस तरह से मैं निकाल दिए थे। और इसके बाद मैं क्या करने वाली हूँ कि इसमें पीनट ऐड करने वाली हूँ। पीनट को भी मुझे थोड़ा सा फ्राई करना है।
इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ये एकदम से फ्राई हो जाएंगे। इसको भी मैं मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कर रही हूँ। बस ये हमारे हो चुके हैं, अब मैं इसको सारे निकाल देती हूँ। मैं सेम प्लेट पे ही इसको निकाल रही हूँ क्योंकि आफ्टर ऑल हमने इसको मिक्स ही तो करना है। बस इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कड़ी लीव्स और ये मैं मिंट लीव्स ली है। बस इस तरह से इसको हम फ्राई कर देंगे। मुझे ये नमकीन में ऐड करना है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको यूज़ करना है तो कर लीजिए, पर इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। नहीं करनी है तो मत कीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो मत कीजिए। बस इस तरह से सारी ये एकदम से क्रंची बन जाती है। बस इस तरह से सारी निकाल दूँगी मैं और बाद में मैं इसमें नमकीन में इसको ऐड करने वाली हूँ। बस चलिए अब फटाफट से नमकीन बनाते हैं। तो बस मैं सारा इसमें ऐड कर दिया। अब मैं यहाँ पे जो स्पाइसेस मैं लिए हैं वो ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक और ये है चाट मसाला और ये है अमचूर पाउडर, ये मैं लिया है कश्मीरी मिर्च और यहाँ पे थोड़ा सा मैं ब्लैक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ और साथ में मैं ब्लैक पेपर भी यूज़ कर रही हूँ, ब्लैक पेपर जो आपका रहता है, और थोड़ा सा मैं पिंच ऑफ हींग यूज़ कर रही हूँ इसमें। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, वैसे भी मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डाल सकते हो। ये सारे हम इसमें मिक्स कर देंगे। और जब भी आपको नमकीन बनाना है तो जब हमारा चने की दाल और कोई भी नमकीन आप बनाते हो थोड़ा ये गर्म ही चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। इसलिए जब भी आप नमकीन बना रहे हो तो जब जो आपका जिस चीज़ का भी नमकीन बना रहे हो तो उसको थोड़ा सा ल्यूक वार्म होना चाहिए। बस इसमें मैं ये ऐड कर रही हूँ जो कड़ी लीव्स और मैं मिंट लीव्स रखी थी, बस इस तरह से इसमें मिक्स कर दूँगी। इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड कीजिए। इसको हाथ से ही मैं इस तरह से मिक्स कर रही हूँ। बस अब आप देख सकते हो कि हमारा नमकीन बन के एकदम से रेडी है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनता है।